Hello friend, welcome back to my channel. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही healthy नाश्ता, जो कि खाने में जितना ही टेस्टी है, बनाने में उतना ही इजी है। तो चलिए फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Appe बनाने के लिए पहले हमने लिया है एक मीडियम कटोरी से आधा कटोरी chawal और एक छोटी कटोरी से आधा कटोरी उड़द की dal और एक छोटी कटोरी से एक कटोरी चने की dal और एक कटोरी मूंग की dal. इन सबको हमें अच्छे से पहले धो लेना है। ये देखिए हमने धो लिया है और हमें इसे पाँच से छः घंटे तक भिगो कर रखना है। ये देखिए हमने जो भिगो कर रखा था वो है। अब मैं इसको मिक्सी में पीस लूँगी। ये देखिए मैं इसमें आधा ही डाल रही हूँ और अब मैं इसमें डालूँगी ये लहसुन और पाँच छः हरी मिर्च और आदि और धनिया का पत्ता। इन सबको हमें अच्छे से मिक्सी में पीस लेना है। ये देखिए हमने पीस लिया है। अब मैं इसको दूसरे बर्तन में डाल देती हूँ। ये देखिए हमें बैटर को ज़्यादा गीला नहीं करना है। ये देखिए ऐसा ही स्मूथ रखना है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। अब इसको अच्छे से मिला लेते हैं एक बार। हमारा बैटर रेडी हो गया। अब हमने गैस को ऑन कर दिया है और उस पर चढ़ाया है हमने Appe का स्टैंड। अभी मैंने फ्लेम को तेज़ करके रखा है। जब मैं बैटर को डालूँगी तब फ्लेम को कम कर दूँगी। ये देखिए ये गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें एक एक चम्मच हर सांचे में मैं डाल देती हूँ तेल। ये देखिए, और अब मैं इसमें एक एक करके सब सांचे में Appe वाला बैटर डाल रही हूँ। ये देखिए अभी हमने फ्लेम को कम कर दिया है। ये देखिए सब सांचे में हमें एक एक करके एक एक चम्मच हमने बैटर डाला है और हमें बैटर को भरना है, खाली नहीं रखना है, नहीं तो हमारा Appe फूलेगा नहीं। ये देखिए हमने सब में डाल दिया है। अब मैं इसको एक से दो मिनट तक पकने दूंगी। फ्लेम को अब मैं थोड़ा तेज़ कर दी हूँ। ये देखिए अब मैं इसको पलट रही हूँ। दो तीन मिनट हो चुका था। ये देखिए चम्मच से ही मैं हल्का हल्का इसको पलट रही हूँ। ये देखिए हमारा Appe नीचे हो चुका था। अब इसे हम ऊपर में पकाना है हमें।
ये देखिए एक एक करके सबको हमने पलट दिया है। अब हमारा Appe बन चुका है। तो देखिए हमने परोसा है, कैसा बना हमारा Appe आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताना और आप लोग भी ट्राई करना। और अगर अच्छा लगी रेसिपी मेरी तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।